अज़ करें विडियो है वह कुरान और हमका एपिसोड 6 हमने खत्म किया था वह हम लोगों ने इस मैसेज के साथ में किया था कि एपिसोड 7 में हम लोगों को पता चलेगा कि कुरान में जो वर्स लिखे गए है उनका एक्जेक्ट मीनिंग क्या है तो इस वीडियो को कि देखते हैं कि कोंसे वर्ड का इसेक्टली क्या में इसमें में इसमें में चिया गया है सो बिना वक्त जाया किये लेस्टार्ट दा वीडियो और है पर आप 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 अबियाई विल्मुर्सलीन वाला आलिही वसाहिए अज्माइन फिम्मान बाइद अस्सलाम आलेकुम रह्मतुल्ही वरकातु। उनका अर्दू में या किसी और जबार में तर्जमा एक ही होता है। उसकी पहली मिसाल में जो आपके सामने लखना चाहता हूँ वो है दिल की। दिल के लिए और चुरॉण में लवज कल्ब इस्तमाल हूआ है और दूसरा लवज फुआद इस्तमाल हूआ है। फुआद भी दिल को कहते हैं। कल्ब भी दिल को कहते हैं, अगर फुआद अर्बी में इस्तमाल हो रहा हूँ किसी आयत में, आप तर्जमा अर्दू में पढ़ें तो क्या तर्जमा निकलेगा? दिल. अगर फुआद पढ़ रहे हूं कहीं तो क्या तर जमा निकलेगा? दिल, क्योंकि हमारे हम मुखतरिफ अलफाज नहीं है, एक ही लफ़ है, तो हम एक ही लफ़ इस्तमाल करते है क्योंकि यह दो अलग अलफाज हैं तो लाजमी तोर पर इज़ अज़ तमा तफर्रका अगर दो करीबी अलफाज एक साथ जिकर किया जाए उनका, तो लाजमी उनका मकसद यह होता है कि अनमें जो फर्रक है, उसको हाइलाइट किया जा रहा है उनके बारे में एक तरह से तमीस की जा रहे है कि ये लफ़ और है, ये लफ़ और है अच्छा एक आयत है, قorآن की, मुसे आलेश लास्सünden की वालदा के बारे में को टोक्री में डालना और फिर टोक्रिया को दर्म्याद दर्या में फेकना दर्या में अराम से नी डालना अल्की ही फिल्यम फेको अठाके उसको दर्या में पेको अठाके यह असान का में इसे अमुस्ट इंफासब और अच्छा वो कर चुकी मुकाम किसी ना किसी तरह उनमें बताया जा रहा है सूरह कसस में एक आयत में मैं अर्दो में आसान तरजमा कर दो पहले मुसा की माँ का दिल खाली होता रहा खाली हो गया था इंकादत लतुबदी भी तकरीबन इस तक नौबत आ गई कि वो अपनी अपनी जो अपनी जो सीक्रेट है सीक्रेट क्या कहते है राज अपना राज खोलने को तियार हो गई नहीं तकरीबन यानि मकस्द कहने का यह है कि अब बच्चा नजर भी नहीं आ रहा उनकी ऐसी हालत हो गई कि वो घर से बाहर निकल के चीखना शुरू कर दे मेरा बच्चा मेरा बच्चा मेरा बच्चा लेकिन इस पर नौबत नहीं आई वो अपने आपको खामोश रख सकी लू ला अर्रबतना अला कल्बिहा अगर ये ना होता कि हम उनके दिल को रोके रखते ये अक्शली लवजी तर्जमा होगा बांधे रखते रबता अला कल्ब रबत कहते हैं बांधने को लू ला अर्रबतना अला कल्बिहा अगर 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 अनके दिल को बांधे ना रखते लितकुना मिनलमुमिनीन टाके वो इमानवालों में से रहें यान्यू उनको इमान रहे कि बच्चा वापस आएगा अच्छा, इस आयत में उनकी दिल का दिकर दो ड़ा है पहली दफ़ा उनका दिल खाली हो चुका था याद है? दुसी दफ़ा उनकी दिल को बंदा गया मज़े की बात यह है कि पहली दफ़ा जब दिल का जखर किया तो फुआद का लवज इस्तमाल है अरभी में दूसी दफ़ा तब उसी दिल का जखर है उसी औरत का जखर है उसी के दिल का जखर है गल्ब का लवज इस्तमाल है तो एक दफ़ा फूआद और दूसी दफ़ा खाल। अर्दू तरजमे में यह बाद वाज़ है कि नहीं। अर्दू तरजमे में उनका दिल खाली हो गया और उनके दिल को बंढदा गया दिल और दिल एक ही लवज इस्तमाल हुआ है, ठीक है न। तो अर्दु में और किसी भी और तरजमे में, इंगलिश में हर्ट और हर्ट, कोई तरजमे में फर्क पता निचलेगा आपको, अगर फर्क है तो अर्बी में है, तो इसको समझने की कोशिश करें अब, फुआद असल में आम लफ नहीं है दिल का, फुआद कहते हैं ऐसे फुआद, ऐसा गोश्ट जो आग में पड़ा हुआ, अच्छा, फुआद का लफ मुहावरे में इसलिए इस्तमाल होता है, कि कभी कभी इनसान या बहुत ज़्यादा खौफ में होता है, या बहुत ज़्यादा खुशी में होता है, या बहुत ज़्यादा एकसाइटमेंट या खुशी से आख पे लगवा है कहले हमें तो अर्दू में यह बात समझ नहीं आती आग को हम सिर्फ गुस्टे से असोसीड करते हैं लेकिन अर्भी में अगर दिल आख पे लगवा है तो आग का मकसद है कोई एक एमोशन है या खौफ है या खुशी है या एकसाइटमेंट हालात में उसको फुआद में कहा जाता है उसके कहा जाता है उसके कहा जाता है उसके कहा जाता है उसके कहा जाता है अब इस आयत के शुरू में बच्चे को दर्या में फेका जा रहा है उस हालत में मा का दिल फुआद होगा या कल्ब होगा तो फुआद होगा वास्बहा फ खोलने पर अमादा हो गई, लो ला अर्रबतना अला कल्बिहा, अगर ये ना होता कि हम उसके कल्ब को बांद कर ना रखते, यानि आल्ला ने उनको दुबारा काम, तसली दे कर, काम करके, उनको दुबारा, you know, he calmed her down, काम, काम अड़ान हरी से दे नर्दू, इत्मिनान करके, इत्मिनान दे के, उनको दुबारा मुतमें करके, अगर उनको तसली ना दी होती, तो वो फुआद का फुआद ही रहता, और अगर फुआद ही रहता, तो वो बहार आके सब को बता दीती, कि ये मेरा बच्चा है, और ताला ने गैर आदी तोर पर उनको तसली दी, इस सिचुएशन में उनको तसली दी, इसमें बहुत सारे दुरूस हैं, एक छोटी सी बात मैं कर दूँ अभी, वो यह है कि हमारी जिंदगी में कभी कभी ऐसी सिचुएशन आती है, ऐसे हालात आते हैं, कि हमारा दिल बिलकुल आत बन जाता है, या गुसे से, या अदासी से, या किसी हादसे की वज़ा से, किसी खबर की वज़ा से, दिल एक दम से बिलकुल ओवरवल्म हो जाता है, और उन हालात में, क्योंकि ये नभी नहीं है, ये आम आम ओरत है, ये सहाबिया तो हैं, लेकिन फिर भी नभी नहीं ह और इस रब्तुल्कल्ब का जिकर कई मर्तबा कुरान में है और कई मर्तबा गैर नभी के लिए है मकसद यह है कि ये तोफ़ा अल्हा अल्हा सिर्फ अंबिया को नहीं देता ये हर मुसल्मान के लिए अल्हा की तरफ से तोफ़ा है या कोई मसला हो आपकी सेहत का, कोई और मसला हो और आपको दिल का इत्मिनान चाहिए उस वक्त भी इत्मिनान आपकी तरफ से आएगा लुला अर्रबतना अला कल्बिहा लितकूना मिनल्मुबिन एक बड़ी अजीब आयत है कुरान की सूरह इस्रा में इन्न सम्आ वल्बसर वल्फुआद कुलू अलाइका काना अन्हु मसूला आपका सुनना, आपका देखना और आपका फुआद अब मैं तरजमानी कर रहा है दिल, मैं कह रहा हूँ फुआद आपका सुनना, आपका देखना और आपका फुआद इन तमाम के बारे में पूचकच होगी इन तमाम के बारे में पूचा जाएगा अजीब आयत, इसलिए है कि सुनना तो समझ में आता है देखना भी समझ में आता है, जो कुछ सुना उसके बारे में पूचकच होगी क्यों सुना भई, क्यों गीबत सुनी, क्यों किसी के बारे में जूट सुना, क्यों फजूल बातें सुनी, देखा, क्यों देखा, क्यों नजर नीची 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 नीची, क्यों खराब चीज देखी, उसके बारे में पूछा जाएगा। इनसान जब किसी एक इमोशन की वज़ा से ओवर्वेल्म हो जाए, बहुत ज़्यादा एक्साइटिड हो जाए, तो फिर गलती कर बैटता है अगर आप बहुत ही बुरे मूरड मी हैं तो शायद आपके जबान से ऐसी बाते नकल आएं, जो बाद में आपके हैं, मुझे नहीं कहना चाहिए थी इनसान के भी गुसे में ऐसी हरकत कर देता है जो उसको बाद में ख्याल आता है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था होता है कि नहीं इनसान के भी डिप्रेशन में कुछ ऐसी बातें कर देता है उदासी में कुछ ऐसी बातें कर देता है आप समझ रहे हैं बात कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी इमोशन्स बहुत आराम से एकसाइट हो जाती हैं और वो आप इसे बाहर हो जाते हैं बिल्कु छोटी बातों पर जैसे हो सकता है आपकी घर आपकी फैमिली में कुछ ऐसे हजरात भी हैं जिनका खुसा बहुत और कि दिनका खुसा तुमारा अभी तो चीख रहे थे और आप तो चीशे डोड़े थे घर के और अविक दम से दोबारा बिल्कु नॉर्मल जैसे कुछ हो भी नहीं और कुछ लोग इससे बड़े कंफ्यूज घर में यानि एक बाप है उसको गुसा बड़ा आता है बेटा गर में आया बेटा घर आते के साथ ही तुम ऐसे निकब में तुम तो ये तुम तो वो चीख पोकार शुरू बेटा 18 साल की उमर होने के बावजुद इसके आँखों में आसु आगे कि ऐसी ऐसी बाते सुनने को बिल रही है पिर मा जा कि बेटे को तसली देती एक ती देखो त में गुसे में कुछ कह दिया था लेकिन वो मैं नहीं था वो तो बस मैं कुछ मुझे कुछ हो जाता है जब मुझे गुसा आता है मुझे कुछ बस हो जाता है आपके बच्चे कहेंगे I didn't mean it mom that wasn't me this is me you know होता है कि नहीं पर लोग क्या करते हैं लोग इसको एक तरा से एक ए पूछ केंज नहीं कर सकते हैं जो मैंने डिप्रेशन में हरकत की थी उसके बारे में मत पूछो देखो वो it was a special occasion वो कुछ बात आपे से बाहर हो गए थी लेकिन वो उसके बारे में वो बात दुबारा मत लाओ देखो वो एक गल्ती थी वो हो चुकी आला ताला इस आयत में बड़ी हिक्मत से फर्मा रहे हैं देखो जिस हालत में तुम अपने आप को कहते हो के देखो उस बारे में मत पूछो उसके में गुस्बारा में मुझे को इंटरोगेशन नहीं हो सकती उसके बारे में खास कहा क्योंकि लोग उसी को मिसाल बनाते है उसी के पीछे हिड़ते कि देखो जब एक दफाई इस तरह की सिचुएशन हो जाए मैं फुआद बन जाओ मेरा कल्ब फुआद बन जाए तो फिर उसके बाद मत पूछो मुझे नहीं पता मुझे नहीं पता है अच्छी तरह पता है और पूच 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 होगी और रुसी के बारे में होगी यहा देखाए कोप्स हायवे नेकलाबा पकड़ा नहीं जा रहा उसके बाद रेस कार है पुलीस वाले बिचारे पीछे रहे जाते है यह जब तक उसकी गयस खत्म नहीं हो जाए अब उसकी गैस खतम हो गई फिर पुलीस वालों ने आके उसको पकड़ा गाड़ी से बाहर हैं उसका साइकालोजिस ताके कहता है कि जब हाइ स्पीड चेस हो रही होती है लोग बड़ी स्पीड में ड्राइब कर रहे होते हैं तो अड्रेनलिन बहुत ज़्या होता है जब सिस्टम में उससे ज़दा logo इससाइडमिंट हो जाती है असल में उसकी पिटाए पुलीस वेरे ने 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 की थी उसकी इड्रेनले ने पिटाए की थी उसकी फुआद ने पिटाई की थी इसकी अप इसको जेल्मेन डाल सकते de तो ये एक्सक्यूस इस तरह की माज़रत अब कोड रूम में भी इस्तमाल होती है और अचला फर्मा रहे हैं इन्ना सम्आ वल्बसरा वल्फुआद इसका एक और मैने इसकी एक और मैनिफेस्टेशन किया होती है कहीं कहीं जलजला आया या सलाब आया या कोई इन्रस्ट तो लोग क्या करते हैं आम आदमी आम तोर पे बिलकुल आम आदमी है को यानि स्कूल टीचर है अकाउंटेंट है जो भी है जब एक दफा दुकानों की तोड़ फोड़ शुरू हुई और लोगों ने गाड़ी या गाड़ी लूटनी शुरू की और दुकानों में से टीव सवाल जाओ जाओ औरें तुम यह हरकत क्यों की I don't know what happened और साइकोलिजिस कह रहा है जब तमाम मॉब ऐसी हरकतें कर रहा हो तो इंसान का सर घूम जाता है वो भी हरकतें शुरू कर देता है वो सोचता नहीं कर क्या रहा है यानि वो भी अर्गुमेंट कर रहें के देखो उस अब देखें अगर आप इस आयत का तरजमा दिल पढ़ें और गुजर जाएं तो यह सारी बात निकलेगी के नहीं बिलकुल आकर से आप बिलकुल ऐसे गुजर जाएंगे जैसे कुछ बाती नहीं हुई तो कुरान के हर लवज पे खास अटेंशन खास एक एक अर्भी में क यहीं खुछते हैं बजह क्या होते हैं शक aha टो ऐख किसी तरफ किसी शेकल कीकि तरफ किसी चीज़ की तरफ किसी चीज़ की तरह पनी शक्र करना उसे तवजह कहते हैं तो आप यह निए निकल सकत 씨ि कि कि थाषवाद की वह जज़ेसे कि आप प्रेशर में थे या आपका वो एक एमोशन इतना जादा दूसरे एमोशन के ओपर हैवी हो गया कि आप लोग आपको अपने जहन पर आपको अपने एक्शन पर कंट्रोल नहीं रहा और आपने वो कुछ ऐसा पर्टिकुलर काम कर दिया तो नहीं आपको जो भी काम किया ह उसके लिए उसके लिए खुद अपनी रिस्पॉंसिबिलिटी लेने परेंगी में फाम को इनकी थ गों अरभी समज में नहीं आ रही तो दे आमोश चांसें की जो वाबा है या वो या आप लोगों को मिश्गाइब भी कर सकते हैं किसी कभी किसी ओर पॉपस के लिए क्लिए जो इनॉसें लोग होते हैं वन लोगों को बह्गा भी देते हैं इसका मैंनिग यह है यह बोला है आपको यह करना पड़ेगा तो यह लोगों को पता होने चाहिए कि क्या है कि अगर सारे वर्स पता है तो हम लोग कभी भी किसी को भी आंसर कर सकते हैं जो से हमारी नोलेज इतनी ज्यादा बढ़ जाएगी कि कि अगर सकते हैं कि अगर सकते हैं तो इसलिए इतनी अची बुक की इंटायर और थोरो नॉलिज होनी बहुत जुरूरी है और उसके हर वर्ड का इग्जेक्ट मेनिंग भी आपको पता होना चाहिए तो आज की वीडियो को यहीं पे खतब करते हैं और मिलते हैं फिर नेक्स व किली बग्याइ